कश्मीर में जहर घोलने वाला पाकिस्तान अब भारत में धर्म के नाम पर लोगों को भड़काने की कोशिश कर रहा है। 6 दिसंबर को बाबरी विध्वन्स के 30 साल पूरे हो गए थे जिसको लेकर पाकिस्तान के विदेश मंतरी बिलावल भुटो ने एक बेहद ही भड़काव बयान दिया है। कोई संदिर नहीं है कि पाकिस्तानी मंतरी का ये ट्वीट कहीं न कहीं भारत में लोगों को भड़काने और इस समुद्दे का धार्मिक फाइदा उठाने के लिए किया गया है। भारत को धर्म का पाठ पढ़ाने वाले बिलावल भुटो शायद ये भूल गए हैं कि उनके देश पाकिस्तान में हिंदू मंदिर और सिख गुरदवारों की क्या स्थिदी है। विलावल भुटो के स्ट्वीट पर पाकिस्तानी पत्रकार विंगास ने जम कर लतार लगा दी। बड़े बड़े बयान देता रहता है। पाकिस्तान में इम्रान खान के सरकार विरोधी अभियानों से एक तरफ गुर्य यूद जैसे माहौल हैं तो वहीं दूसरी और खराब आर्थिक स्थिती की वज़ह से जनता दाने दाने को तरस रही है। ऐसी स्थिती में भी बिलावल भुर्टों भारत को नसीहत दे रहें। सफाई दी गई। भारत में जर्मनी के राजदूत ने एनलेना वेरवॉक के बयान को लेकर सफाई देते हुए कहा कि इस मुद्धे पर जर्मनी की रुप में बदलाव नहीं हुआ है। कश्मीर का मुद्धा भारत और पाकिस्तान का देपक्ष्य मसला है और इसका समधान दोनों देशों के बीच आपसी बातचीत सही होना चाहिए। आपको बताएं तो बीते कुछ सालों में कश्मीर को लेकर भारत पहले से कहीं जादा एक्टिव है।